पिछले पार्ट में हमने देखा कि कैसे जेन ने यूरी को कमांडर ही तियानचेन के अटैक से बचा लिया था। फिर उसने यूरी से कहा कि अब सब मुझ पर छोड़ दो, मैं इसे देखता हूँ। जेन को देख कमांडर ने उसे सर्वेंट टाओ के बारे में पूछा। इस पर जेन ने कहा कि मैंने उसे नरक में भेज दिया। ये सुनने के बाद वह गुस्से में अपने गार्ड्स से उस पर हमला करने के लिए कहता है। फिर जेन उन गार्ड्स को रोकने लगता है और कहता है, तुम सब उसकी बात कैसे सुन सकते हो? तुम सभी को अच्छे से पता है कि ये एक नंबर का झूठा है। तभी commander break and fury technique का यूज करता है। इस टेक्निक से वह जायंट स्टोन्स को कंट्रोल कर पा रहा था। जेन ने उन जायंट स्टोन्स को तोड़ने की कोशिश की, लेकिन वह नॉर्मल स्टोन्स से अलग थे। फिर सारे स्टोन्स उसके ऊपर गिरने लगते हैं और उसे अपनी चपेट में ले लेते हैं। जेन ने कहा, इन स्टोन्स में कुछ गड़बड़ है। ये स्टोन्स मेरे स्पिरिचुअल एसेंस को एब्जॉर्ब कर रहे हैं, लेकिन ये अच्छा है कि मैजिकल स्क्रिप्ट के कारण मेरा बॉडी पहले से ही स्ट्रॉन्ग है। फिर वह उन स्टोन्स को तोड़कर बाहर निकल आता है और कमांडर पर हमला करने लगता है। कमांडर इनेट स्टेज में होने के बावजूद जेन को रोक नहीं पा रहा था। उसने कहा, मुझे विश्वास नहीं हो रहा है कि मेरे ब्रेक एंड फ्यूरी से उसे खरोच तक नहीं आई। क्या वो सच में मेरो रिफाइनमेंट स्टेज में है? तभी जेन ने उससे कहा, आपने अब तक हमारे लिए बहुत कुछ किया है, बदले में आपको कुछ मिलना भी चाहिए। कमांडर ही तियानचेन, आप किस तरह का गिफ्ट चाहते हैं? मैं दे सकता हूँ। मेरा मतलब मैं आपको अभी देने वाला हूँ। ये कहते हुए जेन स्पिरिट पियर्सिंग टेक्निक का यूज करता है, जिससे कमांडर की सोल बहुत कमजोर हो जाती है और वह खुद पर कंट्रोल नहीं रख पाता है। फिर कमांडर पागलों की तरह बर्ताव करने लगता है और कहता है, ये एक स्पिरिट पियर्सिंग टेक्निक है, तुम इस तरह की खतरनाक टेक्निक का यूज कैसे कर सकते हो? आज मैं तुम्हें जाने नहीं दे सकता। ये कहते हुए कमांडर ने अपनी ब्रेक एंड फ्यूरी का फिर से यूज करना शुरू कर दिया, लेकिन इस बार ये पहले से ज्यादा पावरफुल थी। तभी जेन ने कैप्टन से कहा कि यूरी को लेकर वहाँ से चले जाओ, लेकिन तभी कमांडर ने उनके चारों ओर एक पत्थर की दीवार बना दी और कहा कि आज यहाँ से कोई नहीं जा सकता। तुम लोगों ने मेरी प्लान पर पानी फेर दिया, आज तुम लोग कहीं नहीं जा सकते। तभी जेन ने उससे पूछा, क्या इसका मतलब ये है कि आप मानते हैं कि ये सब आपकी साजिश है? तभी कमांडर कहता है, मैं 16 साल की उम्र में आर्मी में शामिल हुआ और तेजी से अपनी रैंक बढ़ाई, लेकिन किसने सोचा था कि वे मुझे डीमनिक बग से निपटने के लिए इस बंजर जमीन पर भेज देंगे। मेरा आधा जीवन बर्बाद हो गया है। मैं बस कैपिटल सिटी लौटना चाहता था और कुछ साल आराम से रहना चाहता था। क्या इसमें कुछ गलत है? जेन ने कहा, एक आर्मी फोर्स के कमांडर के रूप में आप बस अपने बारे में सोचते हैं। आपने एक सोल्जर होते हुए भी रूल्स को फॉलो नहीं किया। जब कमांडर का ध्यान जेन पर था, तब कैप्टन दोंग और यूरी इस मौके का फायदा उठाकर वहां से निकल जाते हैं और एक सेफ जगह पर पहुंच जाते हैं। तभी यूरी ने कैप्टन से पूछा, कैप्टन आपको इतनी चोट कैसे लगी है? क्या आप कहीं गिर गए थे? ऐसा लगता है कि यूरी ने फिर से अपनी कुछ मेमोरीज खो दी है। कैप्टन को लगा कि यूरी मजाक कर रही है, इसलिए उन्होंने कहा, अभी मजाक का समय नहीं है। जेन कमांडर के सामने ज्यादा देर तक नहीं टिक पाएगा। मेंग चिंगजुन कहा है, हमें उसकी मदद चाहिए। ये सुनने के बाद यूरी पूछती है, जेन कमांडर से लड़ रहा है, क्या हम सप्लाई स्टेशन पर नहीं जा रहे हैं? वहाँ कमांडर मैजिकल डार्ट का यूज़ करते हुए कहता है, पहले मैं तुम्हें मारूँगा, फिर मैं उन दोनों के पीछे जाऊँगा। यूरी और कैप्टन पहाड़ के ऊपर से उन्हें लड़ते हुए देख रहे थे। तभी यूरी जेन की मदद के लिए आइस बटरफ्लाई टेक्निक का यूज़ करती है, जिससे कमांडर का ध्यान जेन से हट जाता है और तभी जेन जल्दी से उसे पंच करके पीछे भेज देता है। कमांडर वापस खड़ा हो जाता है और स्टोन स्पीयर का यूज़ कर जेन पर अटैक करने लगता है। इस बार जेन को स्टोन स्पीयर को रोकने में कठिनाई हो रही थी, क्योंकि वह स्टोन स्पीयर बहुत स्ट्रॉन्ग था। तभी कमांडर ने हँसते हुए कहा, तुम मेरे स्टोन स्पीयर को अपने बॉडी से रोक रहे हो, क्या तुम्हें लगता है कि तुम मेरे स्पीयर को रोक सकते हो? असल में जेन स्पीयर को रोकने की कोशिश नहीं कर रहा था, बल्कि वह स्पीयर की पावर फोर्स को एब्जॉर्ब करके वापस उसी के स्पीयर को तोड़ने के लिए मैजिकल स्क्रिप्ट का यूज़ कर रहा था। फिर जब जेन ने आर्केन डेगर का यूज़ करके वापस हमला किया तो कमांडर ने उसके सामने बहुत से स्टोन सील बना दिए, लेकिन जेन कमांडर को घायल करने में कामयाब रहा। तभी कमांडर गुस्से में अपनी सारी पावर्स का यूज़ करता है। वह एक इनेट स्टेज लेवल के ड्रैगन को समन करने की कोशिश कर रहा था। तभी यूरी और कैप्टन भी नीचे आ जाते हैं। फिर कैप्टन ने कहा, मैं बहुत लकी हूँ कि मैं आप लोगों से मिला। अगर मैं आज मर भी जाऊँ तो भी मुझे कोई पछतावा नहीं होगा। यूरी भी जेन से कहती है, डरो मत लो जेन, तुम जहाँ भी जाओगे मैं तुम्हारे साथ आऊँगी। कमांडर एक फायरी ड्रैगन को समन करने में कामयाब हो जाता है। वह फायरी ड्रैगन इतना पावरफुल था कि अपने रास्ते में आने वाली हर एक चीज को डिस्ट्रॉय कर रहा था। तभी यूरी जेन का हाथ पकड़ लेती है और कहती है कि मैं तुम्हें कुछ बताना भूल गई। जेन ने इसे ठीक से नहीं सुना क्योंकि अजूर ड्रैगन उसे बचाने के लिए उसके बॉडी को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा था, मगर इससे पहले कि अजूर ड्रैगन जेन के बॉडी को पूरी तरह से कंट्रोल कर पाता, एक स्पीयर बहुत तेज गति से आता है जो फायरी ड्रैगन को डिस्ट्रॉय करके साथ ही कमांडर को भी घायल कर देता है। उस स्पीयर का यूज करने वाला व्यक्ति कोई और नहीं बल्कि बाइडी सिटी का जनरल जुन फैलोंग था। तभी यूरी जेन से कहती है, यही तो मैं तुम्हें बताना भूल गई, मेंग बाइडी सिटी के जनरल से मदद लेने गया था। इसके बाद जनरल जुन फैलोंग गुस्से में कमांडर से कहते हैं, ही तियानचेन, मैंने तुम्हें इतने सालों में कड़ी मेहनत से ट्रेन किया और बदले में तुम यहाँ ये सब कर रहे हो। मैंने तुमसे ये एक्सपेक्ट नहीं किया था। कमांडर ने डर के मारे कहा, जनरल इसमें मेरी कोई गलती नहीं है, मुझे एक मौका दीजिए, मैं आपको सब बताता हूँ। जनरल कहते हैं, तुमने अपने साथियों को मार दी और ब्लू विंड स्क्वाड के सभी मेंबर्स को भी मार डाला और तुम अभी भी उन्हें चुप कराने और अपने क्राइम्स को छिपाने की कोशिश कर रहे हो। इस पर कमांडर ने कहा कि ये मेरा आइडिया नहीं है, जुगा फैमिली ने मुझे इसमें शामिल होने के लिए मजबूर किया। ये सुनने के बाद जनरल जुन फैलोंग गुस्से में उससे कहते हैं, क्या मैं तुम्हें इतना अंधा दिखता हूँ? तभी ही तियानचेन अपनी जान की भीख मांगने लगता है और कहता है, मुझे मत मारो, मुझे अपने पापों का प्रायश्चित करने दो, मैं जीवन भर ड्रैगन पैलेस की रक्षा करूँगा। तभी जनरल ने उस पर एरो से एम करके कहा, अगर मैं तुम्हें जिंदा छोड़ दूं तो मैं तुम्हारे द्वारा मारे गए सोल्जर्स को कैसे जवाब दे पाऊंगा। फिर जनरल उस एरो को छोड़ देता है और वह एरो कमांडर के आर पार हो जाता है, जिससे उसकी तुरंत मौत हो जाती है। जनरल फिर कहते हैं, ही तियानचेन को सजा मिल चुकी है, जिसका वो हकदार था। मैं इसके बारे में मिलिट्री डिसिप्लिन डिवीज़न को अलग से रिपोर्ट करूँगा। प्लीज़ इस बारे में बात ना फैलाइए, ऐसा ना हो कि इससे आर्मी फोर्सेस के मनोबल को ठेस पहुँचे। लू डोंग, आप अब से ड्रैगन कैसल का नया कमांडर है, आप ही तियानचेन का पोजीशन संभालेंगे, मुझे निराश मत करना। तभी कैप्टन डोंग जनरल से कहते हैं, मैं अभी भी इनएक्सपीरियंस्ड हूँ, मुझे डर है कि शायद मैं स्क्वाड को संभाल ना पाऊँ। ये सुनकर जनरल फईलोंग उनके पास आता है और कहता है, तुमने अपने भाइयों के लिए अपनी जान जोखिम में डाल दी, हर कोई देख सकता है कि तुमने क्या किया है। कैप्टन मान जाते हैं और कहते हैं कि मैं पूरी कोशिश करूंगा। उसके बाद जनरल यून फईलोंग वहां से चला जाता है। फिर जेन सीनियर मैंग को मदद लाने के लिए thanks कहते हैं। तभी सीनियर मैंग जेन से कहता है, तुमने सर्वेंट टाओ को अकेले हरा दिया और ही तियानचेन को इतने लंबे समय तक रोक के रखा। ये सुनकर जेन कहते हैं, सीनियर मैंग आप एक अच्छे दोस्त हैं। सीनियर मैंग भी कहते हैं कि आप भी बुरे नहीं हैं। तभी यूरी उनसे पूछती है कि तुम लोग छुप छुप कर क्या बात कर रहे हो। इस पर जेन कहता है कि हम बात कर रहे थे कि जनरल फईलोंग कितना स्ट्रॉन्ग है। सीनियर मैंग जेन के बारे में सोचता है। प्रिंसेस सू लिंगयुन जेन की पोटेंशियल के बारे में जानती थी। जेन मेरी सोच से कहीं ज़्यादा पावरफुल है, मुझे भी और मेहनत करना होगा।